Namskar, Astrology pro channel में मैं दीपक लोहनी आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आजकल जिंदगी में बढ़ती हुई भागदौड़ के साथ लोगों का जो जीवन जीने का तरीका है वह बेहतर जरूर हुआ है, लेकिन इसके बदले हमें बहुत कुछ गंवाना पड़ा है। खासकर कि जो मानसिक तनाव है उसके लिहाज से यह भागदौड़ और व्यस्त जिंदगी आम लोगों के लिए काफी तनावपूर्ण साबित होता है। जब से कोरोना महामारी की शुरुआत हुई उसके बाद से आम लोगों के मानसिक तनाव में भी वृद्धि हुई है। लोग अकेले रहने के लिए मजबूर हो गए हैं। किसी ने अपने किसी खास को गंवाया है। हर किसी पर खौफ और डर हमेशा हावी रहा है। यह सब जो हो रहा है इसकी वजह से मानसिक तनाव की स्थिति को बद से बदतर बना दिया है। अब अगर जिस व्यक्ति को मानसिक तनाव होगा, ऐसे व्यक्ति के किसी भी कार्य में मन नहीं लगेगा। उसे अपने कार्य में ध्यान देने में अत्यंत कठिनाई का सामना करना पड़ेगा। यही नहीं, यह मानसिक तनाव हमारे शारीरिक स्वास्थ्य पर भी प्रभाव डालता है। इसकी वजह से व्यक्ति में अनिद्रा की शिकायत हो जाना, बेचैनी होना और इस अनिद्रा और बेचैनी की वजह से भूख न लग पाना, यह समस्याएं व्यक्ति को अत्यधिक परेशान कर देती है। यह सब तनाव के कारण है। यहाँ तक कि ऐसा व्यक्ति अपने पसंदीदा गतिविधियों पर भी मन नहीं लगा पाता है। इस तनाव की वजह से उस व्यक्ति के स्वभाव में भी बेरुखी आ जाती है, जिसकी वजह से उसकी भाषा कठोर होने लगती है। उस व्यक्ति में चिड़चिड़ापन बढ़ जाता है। इसी वजह से कभी अच्छे भले रिश्तों में भी खटास आ जाती है। कुल मिलाकर व्यक्ति के स्वस्थ मन से ही स्वस्थ तन का आधार बनता है। यही वजह है कि व्यक्ति का मानसिक स्वास्थ्य मनुष्य जीवन का एक प्रमुख हिस्सा है, जिस पर हमें शारीरिक स्वास्थ्य के बराबर ही ध्यान देने की जरूरत है। यह जो समय होता है इसमें व्यक्ति अत्यधिक परेशान रहता है। हो सकता है यह तनाव की स्थिति आपके जीवन में भी आ सकती है, तो उसका आपको अनुभव कैसे होगा? आज के वीडियो में हम मानसिक तनाव को दूर करने के लिए कुछ ऐसी जानकारी आपको देंगे जिसमें कौन कौन से ग्रह मानसिक तनाव के लिए जिम्मेदार होते हैं, जिनकी अशुभ स्थिति व्यक्ति के जीवन में मानसिक तनाव को जन्म देता है। साथ ही ऐसे कौन से ज्योतिषी उपाय हैं जिसे अपनाकर हम अपने रोजमर्रा के जीवन में अकारण होने वाले तनाव से खुद को बचा सकें। तो यह सब शुरू करने से पहले अगर कोई दर्शक चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक भी जरूर कीजिए और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर कीजिए, जिससे आजकल के भागदौड़ युक्त जीवन में व्यक्ति अपने तनाव को दूर कर सके। तो शुरुआत करने से पहले मैं आपको यह बता देता हूं कि मानसिक तनाव और ज्योतिष का क्या संबंध है। ज्योतिष शास्त्र यह मानता है कि व्यक्ति के जीवन में घटने वाली घटनाएं चाहे वो भविष्य की घटनाएं हैं या वर्तमान समय की घटनाएं। हर एक घटनाओं पर ग्रहों की चाल और स्थिति पर निर्भर होती है। ऐसे में व्यक्ति के मानसिक स्वास्थ्य पर भी ग्रहों के गोचर और स्थिति का बहुत ज्यादा प्रभाव पड़ता है। कुछ ऐसे ग्रह हैं जिनके कमजोर होने से व्यक्ति को अपने जीवन में मानसिक तनाव से दो चार होना पड़ता है। तो चलिए अब शुरुआत करते हैं, कौन से ग्रह हमें मानसिक तनाव के लिए कारक बनते हैं और हम उन ग्रहों के क्या उपाय करें जिससे हमारा मानसिक तनाव दूर हो पाए। तो मानसिक तनाव के लिए जो मुख्य तीन ग्रह हैं उसमें से सूर्य, बुध और शनि। तो सर्वप्रथम हम बात करते हैं सूर्य ग्रह की। सूर्य को सभी ग्रहों में राजा का दर्जा प्राप्त है। सूर्य प्रत्यक्ष है, सूर्य पूजनीय है और सभी प्राणियों के आत्मा का स्वरूप माना जाता है। ऐसे में कभी कभी आपको ऐसा भी महसूस होता होगा कि अचानक ही आपके आत्मविश्वास में कमी आ गई है। कार्य क्षेत्र में अधिकारी आपसे खुश नहीं रह रहे हैं, तमाम कोशिशों के बाद भी आप अपने काम में ध्यान नहीं लगा पा रहे हैं और साथ ही आपके सिर में भारीपन सा महसूस हो रहा है। तो ऐसी स्थिति में संभव है कि आपकी कुंडली में सूर्य की कमजोर स्थिति बनी हुई है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार जब जब सूर्य लग्न भाव और सप्तम भाव से गोचर करेंगे या फिर तुला राशि में मौजूद होंगे, वह उनकी नीच राशि है, तब तब यह सभी स्थितियों का सामना उस व्यक्ति को करना पड़ेगा। तो यह ग्रह मानसिक तनाव को उत्पन्न करता है। जब जब उसका गोचर चंद्र राशि के हिसाब से व्यक्ति के लग्न भाव पर, सप्तम भाव पर या जिस भाव पर तुला राशि है उसमें सूर्य नीच के हो जाते हैं, उन स्थानों में जब भी सूर्य का गोचर होगा तो उस व्यक्ति को उस समय दौरान अत्यधिक मानसिक तनाव का सामना करना पड़ेगा। तो उसके लिए जो व्यक्ति को उपाय करने चाहिए जिससे यह मानसिक तनाव उस दौरान व्यक्ति को परेशान न कर सके, उसके लिए व्यक्ति को सूर्य को शांत करने तथा उसके नकारात्मक प्रभावों से बचने के लिए प्रतिदिन सुबह जल्दी उठकर तांबे के पात्र में जल, रोली, चावल और लाल पुष्प मिलाकर सूर्य देवता को ओम घृणि सूर्याय नमः का जाप करते हुए जल अर्पित करना चाहिए। इससे व्यक्ति के मानसिक तनाव में कमी आती है। तो अगर किसी भी व्यक्ति के साथ यह स्थिति बनी हुई है, उस व्यक्ति को इस तरह के अपने जीवन में जो लक्षण है वह दिखाई दे रहे हैं, उसके बाद उस व्यक्ति को इन उपायों से सूर्य ग्रह से होने वाले तनाव की स्थिति को कम किया जा सकता है। अब बात करते हैं बुध ग्रह की। बुध को सभी नौ ग्रहों के बीच युवराज की संज्ञा दी गई है। यह किसी भी व्यक्ति के संचार करने की क्षमता, और बुद्धि का कारक ग्रह माना जाता है। ऐसे में यदि आपको अचानक से यह महसूस हो रहा है आपके मित्रों के साथ आपकी अनबन होने लगी है, या मित्र या सहकर्मी आपके जो भी हैं वह मजाक से आपको ठेस पहुंचा रहे हैं, इसका अर्थ यह हो सकता है कि बुध आपकी कुंडली में कमजोर अवस्था में है। इसके अलावा कार्य क्षेत्र में सहकर्मियों के साथ संचार करने में या अपनी बात को उन्हें ठीक तरह से बता पाने में आपको परेशानी का सामना करना पड़ रहा है, या अपने अंदर की भावना को सामने वाले तक आप सही तरीके से नहीं पहुंचा पा रहे हैं, तो यह भी कमजोर बुध के लक्षण है। अगर कुंडली में बुध सही स्थिति में मौजूद होते हैं तो यह भी हो सकता है कि बुध उस दौरान आपके नीच राशि में गोचर कर रहे हैं, इसकी वजह से भी यह परेशानी हो सकती है। यह स्थिति आपके जीवन में बन रही है तो आपको उस दौरान बुध को प्रसन्न करने के उपाय करने चाहिए। आपको इस समस्या के समाधान के लिए प्रतिदिन गणेश भगवान की पूजा करनी चाहिए। जितना ज्यादा हो सके आप हरे वस्त्र धारण करें। इसके अलावा आपको इस दौरान गाय को हरा चारा भी खिलाना चाहिए। इससे जो आपकी जीवन में इस तरह की परेशानियां उत्पन्न हो रही हैं उसमें सुधार होना शुरू हो जाएगा। तो अब बात करते हैं शनि ग्रह की। कभी कभी जातक को ऐसा महसूस होता है कि अचानक से उसके बने हुए कार्य बिगड़ने लगते हैं। कार्य क्षेत्र में सहकर्मियों या अपने अंदर कार्य करने वाले लोगों के साथ मनमुटाव होने लगता है, या फिर अचानक ही जीवन में आलस्य बढ़ने लगता है। व्यक्ति बहुत ज्यादा आलसी हो जाता है, उसे कोई कार्य करने का मन नहीं होता है, जिससे आप अपने निर्धारित लक्ष्य को पाने में सफल नहीं हो पाते हैं। यह सब परिस्थितियां मानसिक तनाव को जन्म देंगी। ऐसे में यह स्थिति यह बताती है कि आपकी कुंडली में शनि कमजोर अवस्था में है, या तो फिर उस समय उनका गोचर नीच राशि में हो रहा है। इसे हमें गौर करना चाहिए। अगर ऐसा किसी भी व्यक्ति के जीवन में होता है तो ऐसे व्यक्ति को शनि की शांति के उपाय करने चाहिए। इस दौरान ओम शम शनिश्चराय नमः का जाप करना चाहिए। शनिवार के दिन भगवान शनि के सामने सरसों के तेल का दिया जलाना चाहिए। साथ ही शनिवार के दिन काली उड़द का दान करना चाहिए। अगर आप यह सब करते हैं तो आपको जो मानसिक तनाव, मैंने आपको तीन ग्रहों के बारे में बताया, यह तीन ग्रह किस तरह से हमारे मानसिक तनाव का कारण बनते हैं और हम इनके उस बीच में कैसे उपाय कर सकते हैं जब उनका गोचर नीच की राशि में हो या कुंडली में इन तीन ग्रहों की अशुभ स्थिति बनी हुई हो, उसका आप उपाय करके इस तनाव का समाधान पा सकते हैं। तो यह एक बहुत महत्वपूर्ण जानकारी थी जो आजकल के समय के दौरान बहुत जरूरी है। उम्मीद करता हूं आप लोगों को यह जानकारी पसंद आई होगी। जो दर्शक चैनल पर नए हैं, चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन जरूर दबाइए, जिससे आगे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो। और कमेंट बॉक्स में आप जरूर लिखें आपको वीडियो कैसा लगा। धन्यवाद।